मैं कोई बहुत बड़ा सिंगर तो हूँ नहीं, मैं कोई किशोर कुमार या फिर कुमार सानू तो हो नहीं लेकिन कॉलेज में लड़कियां कहती थी कि यार अतुल तुम गाना अच्छा गाते हो जब भी पिकनिक्स होती थी या गैदरिंग्स होती थी तो काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आती थी कि या तुम गाना सुनाओ और जब मैं एक या दो पैक पीने के बाद गाता था तो सब लोग सुना करते थे इसलिए मुझे लगता है मेरी मॉम जो है वो भी हमेशा कहती है कि तुम अच्छा गाते हो I don't know मैं अच्छा गाता हूं कि नी गाता हूं या तो आपको डिसाइड करना है लेकिन देखिए मेरे पास कोई विवस्ता है नहीं मतलब ऑर्केस्ट्रा है नहीं मेरे पास कोई मुझिकल इंस्ट्रूमेंट्स है नहीं फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं अपनी चंदर मुखी के लिए गा सकूं एक्चुली वो आखे मूवी आई थी ने इस पर गोविंदा था और शिल्पा श्रोकर थी उसके गाने ने मुझे बहुत ही इंप्रेस किया है जो की अंगना में बाबा दुआरे पर मा है तो यही गाना मैं आज गाने का प्रयास कर रहा हूं और I am sure आप इस गरीब यूट्यूपर का जरूर साथ देंगे अगर पसंद आता है आपको देखिए लाइन्स में मत जाएगा मुझे लाइन्स याद ही नहीं है हो शकता है लाइन ऊपर नीचे हो जाए लेकिन भावनाव को समझो यार सिर्फ भावनाव को समझो यह गाना मैं समर्पित कर रहा हूं अपनी चंद्रमूखी के लिए अपनी चंदरमुखी, शिल्पा शुर्ण कर नहीं मेरी जिंदगी में भी एक चंदरमुखी थी, अभी है उसके लिए ही ये समर्पित है अगर आपको ये गाना पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा फ्रेंड से शेयर करिएगा और बेल आइकन को जरूर हिट करिएगा तो सुनिए आखे पिक्चर से ये गाना अंगना में बाबा दुआरे पे मा हो अंगना में बाबा दुआरे पे मा कैसे आए गोरी हम तोरे घर मा अंगना में बाबा दुआरे पे मा कैसे आए गोरी हम तोरे घर मा अंगना में बाबा दुआरे पे मा कैसे आए गोरी हम तोरे घर मा खेत गए बाबा बजार गई मा अंगना में बाबा दुआरे पे मा कैसे आए गोरी हम तोरे घर मा घर मा जो आई बे तो बोलो क्या खिलाई बे घर मा जो आई बे तो बोलो क्या खिलाई बे घर मा जो आई बे तो बोलो क्या खिलाई बे नरम नरम हातों से खाजा बाल मा अंगना में बाबा दुआरे पे मा कैसे आए गोरी हम तोरे घर मा कैसे आए गोरी हम तोरे घर मा